आज हलवाई जैसे छोले बनाने के सारे राज खुलेंगे। तो वीडियो में बने रहिए। अगर आप वीडियो में नए हैं तो फटाफट से कर दीजिए वीडियो को लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। आज हलवाई जैसे परफेक्ट छोले के सारे राज बताऊँगी मैं और क्या क्या चीज़ें वो डालते हैं वो भी। तो नमस्कार मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, मेरी वीडियो देखने के बाद ही व्यस्त होंगे। तो ये जो मैंने आधे किलो चने लिए थे तो इन्हें मैंने रात भर भिगो दिया था। रात भर भिगोने के बाद मैंने क्या किया, इसे फटाफट से धो के अच्छी तरह से दो तीन पानी और इसे कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। कुकर में ट्रांसफ़र करने के बाद मैंने क्या किया, तीन मीडियम साइज़ के लिए मैंने यहाँ पे टमाटर। टमाटर को लेने के बाद क्या करना है, तीन टमाटर को ऐसी तरीके से कट कर देना है हमें और फिर इसको डाल देना है। तीन टमाटर, तीन ही मैंने लिए हैं प्याज, दो मैंने लिए हैं बड़ी इलायची और दो ही मैंने छोटी इलायची, थोड़ी सी दालचीनी, एक इंच अदरक का टुकड़ा, कुछ हरी मिर्च और तेज पत्ते। लहसुन की कलियाँ मैंने ली है भर भर के और फिर मैं इसमें पानी हम उतना ही डालेंगे जितने में आपके चने अच्छी तरह से डूब जाए। सिर्फ आपको अपने चनों को डुबोना है। अब इसमें डाल दीजिए थोड़े से नमक। नमक मैंने एक चम्मच के करीब इसमें डाला है। अब इसमें लिड लगा दीजिए और तीन चार सीटी आने तक दनादन दनादन पका लीजिए इसे। अब जैसे यह तीन से चार सीटियाँ आ जाए तो फटाफट से प्रेशर को निकालिए और कुकर को खोल दीजिए। अब इसके बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छी तरीके से ये गल चुका है। चने भी हमारे बहुत अच्छी तरह से गल चुके हैं और टमाटर तो काफ़ी ज़्यादा गल चुके हैं। अब इन सारी चीज़ों को धीरे धीरे करके हम निकाल लेंगे सारे। और आपको पता है खड़े मसाले जो आपने डाले थे वो आप अब से निकाल के आप उसको मतलब मसाले में यूज़ ना करना चाहे तो मत करिए, क्योंकि कुछ लोग को होता है ना खड़े मसालों का वो जो है दांत के नीचे जब पड़ता है तो अच्छा नहीं लगता है, तो बहुत सारे लोग उसको लाइक नहीं करते हैं। तो आप उसे निकाल दीजिए, क्योंकि पता है क्या, अब जो खड़े मसालों का जो फ्लेवर है ना वो आपके चने में सब्ज़ी में बहुत अच्छी तरह से ऑब्जर्व हो चुका है। तो सारे फ्लेवर तो आ चुके हैं, आप अब डालना चाहे तो डालिए, नहीं डालना चाहे तो कोई बात नहीं। अब एक आध दो प्याज के टुकड़े या फिर लहसुन की कलियाँ अगर इसमें रह जाती हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। चने हमारे अच्छी तरह से उबल चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमने टमाटर और प्याज, मिर्च और लहसुन अदरक लिए थे, इन्हें हम अच्छी तरह से बारीक सा पेस्ट बना लेंगे। तो मैंने खड़े मसालों का इस्तेमाल इसमें नहीं किया है, जो मैंने डाले थे उसे मैंने निकाल के साइड कर दिया है। अब मैंने लिए कढ़ाई, कढ़ाई में सरसों का तेल, तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे, जीरा चटकने तक इसे तड़काएंगे। फिर मैंने इसमें एक ही मीडियम साइज़ का प्याज लिया था, उसे बारीक चॉप करके डाल दिया। फिर जो मैंने प्यूरी बना के रखी थी, जो टमाटर और प्याज लहसुन अदरक की, उसे डाल देंगे इसमें और फिर क्या, इसे थोड़ी देर तक भूनेंगे। अब मैं यहाँ इस्तेमाल कर रही हूँ किचन किंग मसाले का। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच भर भर के ना किचन किंग मसाला लिया है। एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है, हल्दी पाउडर डाला है कलर के लिए। और ये जो मसाला मैंने डाला ये सौंफ का पाउडर है। ये सब्ज़ी को, छोले को जो है ना बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है और हलवाई ना इसे ज़रूर से डालते हैं। शादी ब्याह में जो छोले बनते हैं उसमें ज़रूर से पड़ते हैं। फिर एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर इसमें ऐड कर दिया मैंने। मसालों को हम थोड़ी देर भुनाई करेंगे इसकी।
तो देख सकते हैं आप मसाले हमारे लगभग लगभग अच्छी तरह से भुन चुके हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा और भुनूँगी। मसाले जितने भुनेंगे, स्वाद उसका उतना ही उम्दा आने वाला है। तो अब देखिए मसाले लगभग लगभग भुन चुके हैं इसके। तो क्या करेंगे हम ना इसे छोले जो हमने बॉयल करके रखे थे उसे डालेंगे और जो छोले का पानी है उसे भी इसमें डालना है। पानी को आपको निकालना नहीं है, जो छोले जिसमें बॉयल किए थे आपने, क्योंकि मसाले जो खड़े मसालों का फ्लेवर है वो उस पानी में आ चुका है, उसे डाल दीजिए। कसूरी मेथी ऊपर से क्रश करके डालिए और एक चम्मच मैंने ऊपर से गरम मसाला डाल दिया। तो अब हमारे छोले जो है उसमें नमक मैंने बहुत कम ही उसमें ऐड करा था, तो मैंने इसमें थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया। अब मैं इसको ढक के पका लूँगी, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि छोले आपके अच्छी तरह से पक चुके थे। अब जो हलवाई करते हैं ना छोले को गाढ़ा करने के लिए, देखिए वो मैं कर रही हूँ। तो क्या करना है ना आपको, कुछ चनों को ना अच्छी तरह से दबा दबा के तोड़ देना है। इससे आपकी ग्रेवी जो होगी पता है क्या होगी, बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, पतली ग्रेवी बिल्कुल नहीं रहेगी और टेस्ट भी बहुत अमेजिंग सा आएगा। देख सक देख लीजिए आप लोग, इतने टेस्टी छोले बने हैं। तो फटाफट से अब इस पर धनिया की पत्ती डालती हूँ मैं और फिर इसे थोड़ा सा मिक्सअप कर देती हूँ। इस तरीके से अगर आप छोले बनाएंगे ना तो छोला बनाना भी आसान हो जाएगा, खाने में भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगता है और ना ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल हुआ है, ना ही ज़्यादा प्याज और टमाटर लहसुन का इस्तेमाल हुआ है, पर छोले हमारे बहुत टेस्टी, बहुत ज़्यादा परफेक्ट और एकदम गले गले से छोले बन के तैयार हुए हैं। तो मैं इसे पूड़ी के साथ खाने जा रही हूँ। आप चाहो खाओ चावल के साथ, पराठे के साथ, मतलब जिस भी चीज़ के साथ खाओ, पर इस तरीके से छोले एक बार घर में ज़रूर बनाओ। अगर आप एक बार इस तरीके से छोले घर में बनाएंगे ना तो घर वाले तो मतलब इसके दीवाने ही हो जाने वाले हैं और आपको बार बार यही बोलेंगे कि वही तरीका अपनाओ जिस तरीके से तुमने पिछली बार छोले बनाए थे। तो फटाफट से बनाइए इस तरीके से छोले, घर वालों को भी खिलाइए, खुद भी खाइए, क्योंकि ठंडियों का मौसम चल रहा है ना, तो चटपटी और टेस्टी चीज़ें खाना तो सबको पसंद है। तो फटाफट से बनाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।